एक बार की बात है, पहाड़ियों और हरी भरी हरियाली के बीच बसे एक अनोखे गांव में राजू नाम का एक गरीब किसान रहता था। उनकी कड़ी मेहनत के बावजूद जमीन उपजाऊ नहीं थी और राजू को गुजारा करने के लिए संघर्ष करना पड़ता था। एक दिन जब वह कड़ी धूप में मेहनत कर रहा था, लंबी सफेद दाढ़ी वाला एक बूढ़ा व्यक्ति उसके पास आया। बूढ़ा व्यक्ति, जिसका नाम गुरुजी था, गुरुजी ने स्वयं को पुराने जादू का ज्ञान रखने वाला एक बुद्धिमान पुजारी बताया। राजू ने गुरुजी को पानी पीने और बैठने को कहा। ये सुन गुरुजी बहुत खुश हुए। गुरुजी ने राजू को एक जादुई उपहार देने का फैसला किया। उन्होंने राजू को एक छोटा साधारण दिखने वाला मिट्टी का घड़ा देते हुए कहा, यह कोई साधारण घड़ा नहीं है मेरे दोस्त, यह jadui ghada है। जब आपको किसी भी वस्तु की जरूरत हो, आप मांग सकते हैं और ये आपको दे दिया करेगा। राजू बहुत खुश हुआ और jadui ghada घर ले गया। उस रात गुरुजी के दावे के बारे में खुश होकर राजू ने बर्तन के जादू का टेस्ट करने का फैसला किया। उसने जादुई घड़े को हाथ में लिया और बोला, मुझे कुछ खाने को दो। तभी घड़ा स्वादिष्ट और पौष्टिक भोजन से भर गया। राजू ये देखकर बहुत खुश हुआ। राजू को अपने नए मिले खजाने की क्षमता का एहसास हुआ। अगले दिन उसने फुसफुसाकर कहा, जादुई घड़े, सोना निकालो, और घड़ा चमचमाते सोने के सिक्कों से भर गया। राजू का जीवन रातों रात बदल गया और वह गांव का सबसे धनी व्यक्ति बन गया। जादुई घड़े की बात दूर दूर तक फैल गई। लालची और ईर्ष्यालु जमींदार मुन्ना के कानों तक पहुंच गई। राजू की नई समृद्धि को देखकर जलने लगा। मुन्ना ने जादुई घड़ा चुराने का फैसला किया। एक रात वह राजू के घर में घुस गया और घड़ा लेकर भाग गया। चोरी से अनजान राजू अगली सुबह उठा और पाया कि उसका जादुई घड़ा गायब है। उसके हृदय में निराशा और दुख भर गया। अपने कीमती घड़े को खोजने चल पड़ा। राजू मुन्ना को खोजने के लिए निकल पड़ा। जैसे ही वह मुन्ना के सामने पहुंचा, राजू ने जादुई घड़ा वापस करने की गुहार लगाई। हालांकि मुन्ना ने इनकार कर दिया और गुस्से में कहा, जादुई घड़ा अपने पास रखेगा। राजू ने गांव वालों की मदद लेने का फैसला किया। गांव वालों ने मुन्ना को जादुई घड़े को लौटाने का आदेश दिया। यह सुनकर मुन्ना बहुत दुखी हुआ और जादुई घड़े को उसके असली मालिक को वापस लौटा दिया। जादुई घड़े की वापसी के साथ राजू ने न केवल अपने फायदे के लिए बल्कि पूरे गांव की भलाई के लिए इसके जादू का बुद्धिमानी से उपयोग करना जारी रखा। इस तरह गरीब किसान एक प्रिय और सम्मानित व्यक्ति बन गए। गांव समृद्ध हुआ और सब खुशहाल जीवन जीने लगे।